अब आज कि ये वीडियो में अच्छी सम्बंदी थे हैं, आज का प्रश्न है आफके सामने एक पीता की औाइऊ पूत्र की और नहीं से तीन वर्श भी आएऊ अपने पूत्र की आयू के दुबने से दस वर्षा धीक हो तो पूत्र की वर्तमान आयू ग्याद कीजिए चलिए इसको हल करते हैं भाई हल करने से पहले चैनल पर नहीं है अब ही तक सब्सक्राइब नहीं किये का लिजिएगा क्योंकि हमारे चैनल पर ऐसी इनारेज फिल विडियो प्रतेजिन अप्लोड करी जाती है नोटिफिकेशन पाने के लिए जलू रांग करिए घ्याओं दीजिएगा यहां पर दो वर्तियों की बात करी जा रहे है एक तो पिता हो गए और दूसरे पोत्र पिता और पोत्र दो व्यक्ति हैं ठीक प्रसमें कहा गया है कि पिता की ज तो पिता की क्या हो जाएगी पूत्र की आयू का पूत्र की आयू का है एकस हैं पूत्र की आयू के तीन गुणे मतलब तीन से गुणे करेंगे और तीन वर्स अधिक का मतलब तीन जोड देंगे तो क्या हो जाएगा यहां करके 3x प्लस 3 यह हो गया पिता की वर्तमन है और होगा है प्लियर प्रशन आगे कह रहा है यदि तीन वर्स बाद पिता की जो आएू है तो तीन वाद लिख लेते हैं वाई प्लाय आपर पिता क्या होगी यहां पर फोना राइश पिता की क्या है तरी एक्स त्री तो इसमें हम 3 जोड देंगे और पूत्र की वर्थमान हो उब के एकस तो एक्स में हम 3 जोड देंगे यहां पर यह करके पिता की आई क्या हो जाएगे 3X प्लस 6 आप प्रशनार्य रुशार काम करेंगे प्रशन कहा दा थीन वर्ष बाद जो पीता की आईउ है 3x plus 6 यह जह है पिता की आयू अपने पुत्र की आयू के अब पुत्र की आयू तीन वर्स बात कितनी है एक्स प्लस 3 है तो पुत्र की आयू के दुगुने मतलब दुगुना 2 से बुड़ा कर दीजिए और दुगुना से 10 वर्स अधिक 10 जोड दीजिए इतना आपको हल कर लेन है तिक है 3X plus 6 बराबर वो टिप्लाइ कर दो रॉस दस है can you 3-2 बराबर दस शीक्स से शीक्स कर जाएगा इदा क्या पर चला तो इक्स बराबर क्या हो जएकर दस है तो पूत्र की जो वर्तमान आयू होगी वो क्या होगी तास बद्स प्लोड करी जाती है नोडिविकेशन ने कहिएगा